Hello and welcome back to the channel once and guys, मेरा नाम है Ashish Gaikwad और स्वागत है आप सभी का फिर से एक बार हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। और ये video बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, स्पेशली फॉर द स्टूडेंट्स जो बीएससी नर्सिंग में एडमिशन लेना चाहते हैं in the state of Maharashtra. तो अभी जैसे आपको पता है कि थर्टी सितंबर को कट ऑफ डेट थी, उसको एक्सटेंड करके थर्टीएथ अक्टूबर किया गया है। तो उसके बाद जो मॉपअप राउंड वन हुआ था उसके बाद कोई अपडेट नहीं थे, everyone was waiting for the update. तो फाइनली आज यानी कि चार अक्टूबर 2023 शाम को अपडेट आई है। आप ये video फिफ्थ ऑफ अगस्त को, सॉरी फिफ्थ ऑफ अक्टूबर को आप ये video देख रहे हो। तो इस video में हम इस notice no 16 को समझेंगे और ये जो राउंड फोर होने वाला है which is mop up round two, तो उसके बारे में हम देखने वाले हैं। बेसिकली ये जो notice no 16 है वो next round के बारे में इस notice no 16 में उन्होंने बताया है। जैसे इसके पहली Notice जो आई थी उसके पहले वाली, इसके पहले की जो Notice थी notice number 15, 15 notice number में उन्होंने 14 Notice, notice number 14 को कैंसिल किया था। तो notice नंबर 14 जो थी वही यहाँ पे है, बस यहाँ पे अगला राउंड हो रहा है। तो mop up round two and institutional round का यहाँ पे पूरा जो शेड्यूल है वो दिया गया है। इस video में हम सिर्फ मॉप अप राउंड टू के बारे में देखने वाले हैं। नेक्स्ट video जो शाम को आएगा, आज फिफ्थ अक्टूबर, ये मॉर्निंग में आप ये video देख रहे हो, शाम को इंस्टीट्यूशनल लेवल राउंड के बारे में video आएगा, तो उसमें हम इंस्टीट्यूशनल लेवल राउंड के बारे में डिस्कस करेंगे। सो स्टे ट्यून, चैनल पे बने रहिए, नोटिफिकेशन बेल ऑन करें ताकि जब भी इवनिंग में ये video आए तो वो आप सबसे पहले देखें। तो video को शुरू करते हैं। अभी क्या हुआ था, यहाँ पे दो रेफरेंसेस दिए हैं, इंडियन नर्सिंग काउंसिल का नोटिफिकेशन जो ट्वेंटी सेकेंड को आया है एंड उसके बाद एमयूएचएस का नोटिफिकेशन। यहाँ पे दो चीज़ें बताई है कि आईएनसी ने अपना नो, नया नोटिफिकेशन दिया था 22 सितंबर को, जिसमें उन्होंने कहा गया था कि जो बीएससी नर्सिंग डिग्री है वो थर्टी फर्स्ट अक्टूबर तक आप आगे एक्सटेंड कर सकते हो। उसके बाद एमयूएचएस जो है उन्होंने भी कुछ एक लिस्ट उन्होंने जारी करी जिसमें अभी तक जो कॉलेजेस थे उसके अलावा और कुछ कॉलेजेस है जिनको उन्होंने एफिलिएशन दिया है, तो वो कॉलेजेस भी यहाँ पे ऐड किए गए हैं। तो इस Notice में इन दोनों रेफरेंसेस को ध्यान में रख के ये बताया गया है कि जो एक्सटेंडेड कट ऑफ डेट है उसके अकॉर्डिंग अभी Cap round 4 होगा, यानी कि मॉप अप राउंड 2, कैप तो नहीं बट मॉप अप राउंड 2 होने जा रहा है। तो यहाँ पे जिन लोगों ने पहले कोई भी प्रेफरेंस फिल नहीं किया था, ठीक है, तो वो सिर्फ नए कॉलेजेस ऐड कर सकते हैं। जैसे अभी तक हुआ हुआ था फर्स्ट सेकेंड थर्ड सेम चीज़ यहाँ पे। जिन लोगों ने पहले प्रेफरेंस नहीं फिल किया था वो अभी सिर्फ जो नए कॉलेजेस है वो ऐड कर सकते हैं। जिन लोगों ने ज्वाइन नहीं किया था वो यहाँ पे ऐड, सिर्फ न्यू ऐड कर सकते हैं। और जिन लोगों ने रिटर्न फॉर्म फिल किया था रिटेंशन, वो भी यहाँ पे सिर्फ न्यू कॉलेजेस ऐड कर सकते हैं। और उन लोगों के लिए सिर्फ ये न्यूली एडेड कॉलेजेस ही कंसिडर हो गए। तो ये सिंपल चीज़ है। आगे देखते हैं, ज़्यादा इसको खींचेंगे नहीं। टाइम टेबल, टाइम देखते हैं, टेबल डेट वगैरह। जो पब्लिकेशन ऑफ सीट मैट्रिक्स है Cap round 4 के लिए वो फोर्थ अक्टूबर यानी कि कल, आज जब हम ये video बना रहे हैं और आप कल देख यानी कि फिफ्थ को देख रहे हो ये video, तो सीट मैट्रिक्स आ चुकी है। Seat matrix of newly permitted college, जो नए कॉलेजेस है उनकी सीट मैट्रिक्स है, लगभग 260 के आसपास सीट्स है, वो हम आगे देखेंगे। उसके बाद अगर कोई ये 260 सीट्स क्लेम करना चाहता है तो उनको ये नए कॉलेजेस ऐड करने पड़ेंगे एज प्रेफरेंस। तो उसकी डेट है सिक्स सिक्स से लेके एट्थ ऑफ अक्टूबर तक आप ऐड कर सकते हो। मतलब आज का पूरा दिन है आपके लिए, आप देखो सोचो एंड अकॉर्डिंगली आप तो मतलब रेडी रहो, रेडी रहो एंड सिक्स से लेके आप ऐड कर सकते हो। उसके बाद इसकी जो सिलेक्शन लिस्ट है दो दिन बाद यानी कि 10 अक्टूबर को इसकी सिलेक्शन लिस्ट आएगी Cap round 4 की बीएससी नर्सिंग के लिए, तो Mop up round 2। फिर उसके बाद इस राउंड में जिनका भी सिलेक्शन होगा उनकी physical joining, status retention, document verification है, जो फीस देना है, डीडी वगैरह, ये सब कुछ उसकी डेट है 11 से लेके 16 अक्टूबर शाम के साढ़े पाँच बजे तक। यहाँ पर एक चीज़ नोटिस करनी है, यहाँ पे कोई टाइम नहीं दिया है कितने पीएम तक या फिर कितने एएम तक। ऑनलाइन प्रेफरेंस फिलिंग का यहाँ पे कोई टाइम नहीं दिया है, तो पता नहीं क्या है, यहाँ पे टाइम नहीं दिया है, तो हम मान सकते हैं 11:59 पीएम तक ये रहेगा ऑनलाइन फिलिंग। और जो फिजिकल ज्वाइनिंग है वो 16 अक्टूबर तक आप कर सकते हो शाम के साढ़े पाँच बजे तक। उसके बाद ख़त्म, मॉपअप टू ख़त्म। और यहाँ पे फिर अगर आप सोच रहे होगे कि यहाँ पे मैं फिर से बेटरमेंट करूँगा या फिर ऐसा कुछ, तो वो नहीं होने वाला है। ठीक है, इंस्ट्रक्शंस भी दिए हैं वो भी हम पढ़ेंगे, सिर्फ instructions for insertion of college code. The college code should be inserted anywhere about the allotted allotted preference of third cap round. Third cap round में जो कॉलेज आपको मिला था उसके ऊपर आपको ये नए प्रेफरेंस अगर ऐड करने हैं तो ही आप ऐड करो। जिन लोगों को कोई भी सीट Cap round 3 में नहीं मिली थी वो ये जो कॉलेज है वो कहीं पर भी ऐड कर सकते हैं। पिछले राउंड में जिनको मतलब मॉप अप फर्स्ट में सीट नहीं मिली वो कहीं पर भी कॉलेजेस ऐड सकते हैं। उनके लिए नया जो सीक्वेंस रहेगा कॉलेज ऐड करने के बाद वो कंसिडर किया जाएगा।
तो ये दो इंस्ट्रक्शन है। थर्ड इंस्ट्रक्शन हम देखते हैं, जिन्होंने कोई भी प्रेफरेंस नहीं दिया था, मिस किया था प्रेफरेंस देना, आ, या फिर इन प्रीवियस सच प्रोसेसेस, तो ये कैंडिडेट सिर्फ न्यूली एडेड जो कॉलेजेस है, जो कि चार कॉलेजेस है, वही कॉलेजेस प्रेफरेंस में डाल सकते हैं और वही नए कॉलेजेस उनके लिए कंसिडर हो गए। उसके बाद फोर्थ जो इंस्ट्रक्शन है, जिन लोगों ने कॉलेज ज्वाइन नहीं किया, जिनको फर्स्ट में कैप टू कैप थ्री में कॉलेज मिला था, उन्होंने जो टाइम दिया था उस टाइम फ्रेम में ज्वाइन नहीं किया, तो वो लोग भी यहाँ पे चॉइस या फिर प्रेफरेंसेस डाल सकते हैं, लेकिन सिर्फ नए एडेड कॉलेजेस का ही प्रेफरेंसेस डाल सकते हैं, पुराने या फिर पहले कॉलेजेस नहीं, ठीक है। और उनके लिए सिर्फ यही नए एडेड कॉलेजेस ही प्रेफरेंसेस कंसिडर किए जाएंगे। जो जो कॉलेजेस उन्होंने ऐड नहीं किए हैं अभी इस राउंड के लिए, वो कंसिडर बिल्कुल भी नहीं होंगे। तो ये चीज़ इसके ऊपर ध्यान दो और फिर क्वेश्चंस पूछने की ज़रूरत नहीं है। अभी इस राउंड में अगर आप ऐड करते हो प्रेफरेंसेस, तो जो नए कॉलेजेस है सिर्फ वही कंसिडर हो गए, जिन लोगों ने ज्वाइन नहीं किया, जिन लोगों ने कैंसिल किया, या फिर जिन लोगों ने रिटर्न रिटेंशन फॉर्म फिल किया था उन लोगों के लिए। और जिनको पहले में ऑलरेडी मिला है, अगर आप बेटरमेंट तो होगा ही नहीं, ठीक है, तो ये आपके लिए भी, मतलब ये सबके लिए है, ठीक है। तो जो नए ऐड करोगे वही मिलेगा। पूछो मत क्वेश्चन कि क्या मुझे वो कॉलेज मिलेगा, वो नहीं। इंस्टीट्यूशनल के बा, बारे में जो बात है वो हम नेक्स्ट video में करेंगे। Next, candidates who have status retention form, जिन्होंने स्टेटस रिटेंशन फॉर्म फिल किया है वो भी चॉइसेस फिल कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ नए कॉलेजेस, और उनके लिए भी ये ही नए कॉलेजेस कंसिडर किए जाएंगे, ठीक है। The choice और preference filled in previous CAP rounds can not be deleted, edited, cancel. अब ये शायद आपको कंफ्यूज करें, यहाँ पे क्या लिखा है कि आपने इसके पहले राउंड में जो भी चॉइसेस फिल किए थे तो वो एडिट नहीं हो गए, डिलीट नहीं हो गए, कैंसिल नहीं हो गए, वो जैसे के वैसे ही रह गए। एक तो वो आपके लिए कंसिडर ही नहीं हो गए। अगर आपको थर्ड कैप राउंड तक कोई भी कॉलेज नहीं मिला है, उसी केस में आपके लिए कैप वन, कैप टू और कैप थ्री के कॉलेजेस कंसिडर किए जाएंगे। अगर कैप थर्ड तक आपको मिला था, आपने ज्वाइन नहीं किया या फिर आपने रिटर्न किया है, तो उस केस में जो नए कॉलेजेस आप ऐड करने वाले हो वही कॉलेजेस, सिर्फ और सिर्फ वो नए कॉलेजेस आपके लिए कंसिडर किए जाएंगे। अब देखते हैं कि वो जो नए कॉलेजेस हैं वो कौन से हैं। Institutional round के बारे में हम नेक्स्ट video में बात करेंगे, अभी देखते हैं न्यू कॉलेजेस। तो ये चार कॉलेजेस है, Navyuva college of nursing Bhilewadi Bhandara, यहाँ पे 50 सीट्स है। उसके बाद Shri Goraksh nursing college and research centre Phulambri Aurangabad 100 seats है। Third Shri Gajanan Maharaj college of nursing Shevgaon Ahmednagar 50 seats है। And orange city institute of nursing Warud Amravati, यहाँ पे 60 सीट्स है। तो टोटल 260 सीट्स, जैसे हमने कहा था 260 सीट्स यहाँ पे ऐड हुए हैं, जो पहले थे उसमें और 250 ऐड कर लो। तो ये लिस्ट है नए कॉलेजेस की and this is about mop up round two यानी कि Cap round 4. इसके बारे में अगर आपके कोई भी डाउट है, कोई भी डाउट है, डेफिनेटली एक इस चीज़ के बारे में सौ डाउट होने वाले हैं, एक नहीं सौ डाउट्स होने वाले हैं। तो अगर आपके कोई भी डाउट है, अभी भी टाइम है, आप डिस्क्रिप्शन में हम लिंक देंगे आपको, आप हमारे साथ कनेक्ट कर सकते हो। आप कॉल बुक करिए, हमारे साथ बात करिए, मैं आपको अच्छे से गाइड करूंगा। बिना गाइड के अगर आप एक्सपेक्ट करते हो कि आ, मैं यहाँ पे मैसेज करूंगा, कमेंट कमेंट बॉक्स में हर एक कमेंट का रिप्लाई देना पॉसिबल नहीं है। वही डीएम पे, इंस्टाग्राम पे अगर आप मैसेज करते हो या फिर ईमेल भी करते हो, वहाँ पे हर एक ईमेल का, हर एक मैसेज का रिप्लाई करना पॉसिबल नहीं है। तो बेस्ट थिंग, अगर आपको डायरेक्ट मेरे साथ बात करनी है तो आप कॉल बुक करिए एंड वहाँ पे मैं आपके साथ आपके डाउट जब तक सॉल्व नहीं होते हैं तब तक बात करूँगा। तो that's it in this video. इसके बाद शाम को एक video आएगा, उसमें हम Institutional round के बारे में डिस्कस करेंगे। I hope आपको ये video पसंद आया होगा। कोई भी डाउट है आप पूछ सकते हो कमेंट बॉक्स में, if possible कुछ रिलेवेंट कमेंट्स के हम रिप्लाई देंगे। uh, उसके बाद जैसे मैंने कहा, आप हमारे साथ uh, जो आपके कॉल है वो बुक कर सकते हो एंड आपके डाउट्स आप क्लियर करवा कर ले सकते हो। उसके बाद हमारी जो बैच है, SEMESTER BATCH है, वो लॉन्च हो चुकी है, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। अभी बढ़िया ऑफ़र चल रही है, आ, हमारी बर्थडे ऑफर चल रही है, जिसमें आपको आ, ये जो हमारा SEMESTER BATCH है ईएमआई पे मिलेगा। तो जो कि थ्री थाउजेंड वाला कोर्स था, तो ईएमआई पे लेने पे आपको I think two hundred off इस पे मिलता है, ठीक है। एंड अगर आप आ, हमारा कूपन कोड ए जी फाइव हंड्रेड लगाते हो तो इस पर फाइव हंड्रेड रुपीज़ का ऑफ मिलेगा, मतलब टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ पे आपको ये कोर्स मिलेगा। और इसमें लिमिटेशन है, सिर्फ ट्वेंटी फाइव स्टूडेंट्स के लिए ही ये ऑफर है। तो जो पहले आएंगे, जो पहले ट्वेंटी फाइव स्टूडेंट्स रहेंगे, तो ये जो कूपन कोड है वो उनके लिए रहेगा और ईएमआई की जो फैसिलिटी है वो भी उन ट्वेंटी फाइव स्टूडेंट्स के लिए ही रहेगी। So hurry up and join the course. जितना जल्दी आप कोर्स ज्वाइन करोगे उतना uh, उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। कूपन कोड और ऑफर का आप फ़ायदा उठा पाओगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में। नेक्स्ट video में हम बात करेंगे Institutional round के बारे में। अ, अभी तक video देखा है, video पसंद आए तो video को लाइक करें। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe करिए। ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिए नोटिफिकेशन बेल भी ऑन करें। See you in the next video. Till then, may God bless you. Bye bye. Take care. Shalom, Shanti और सलाम। Bye bye guys.